अगर आप बस ये एक काम करें, तो आपकी सभी पुरानी बीमारियां बिल्कुल दूर हो जाएंगी ये शरीर को बनाने वाला यस्रिष्टा आपके अंदर है जिसने पूरा शरीर बनाया है, क्या वो एक छोटी सी समस्या ठीक नहीं कर सकता? हमने बस कुछ सरल प्रक्रियाएं करके, हजारों लोगों को उस समस्या से बाहर निकाला है अगर हम बीमारी और इलाज की बात करें, तो अध्यात्मिक्ता और भौतिक शरीर में क्या संबंद है? जरूरी नहीं कि बीमारियों से बचे रहना खुशाली है सेहत जरूरी है, पर सेहत खुशाली नहीं है जब आप अच्छा मैसूस करते हैं, जब आप अपने वजूद के हर पहलू में अच्छा मैसूस करते हैं, इसे खुशाली कहते हैं खुशाली यानि आपने अंदर और आसपास की हर चीज के साथ तालमेल में होना इसका मतलब है जीवन की संपूर्था खुशाली यानि जीवन्थ होकर जीना, नकि मन को बिजी रखना सेहत खुशाली का बस एक हिस्सा है खुशाली के लिए सेहत एक जरूरी हिस्सा है पर सब कुछ नहीं है हेल्थ शब्द होल यानि संपूर्ण से बना है यानि जब आप संपूर्णता महसूस करते हैं तब आप स्वस्थ होते हैं तो उस एसाब से सेहत खुशाली है पर आजकल सेहत को जिस तरह किसे देखा जा रहा है बस शारिरिक सेहत को खुशाली माना जा रहा है बिना खुशाली महसूस करना कठिन है जैसे Medical Physiology है वैसे योग की Physiology है हम शरीर को पाँच पर्तों या लेर्स के रूप में देखते है पहला भौतिक शरीर है जिसे अन्नमैकोश कहते है जिसका शाब्दिक अर्थ है भोजन का शरीर बाहरी शरीर बस हमारे द्वारा खाए गए भोजन या धर्ती का एक टुकड़ा है शरीर की अगली परद है मनुमैकोश जिसका शाब्दिक अर्थ है मानसिक शरीर तो योग में मन को किसी एक स्थान परस्थित मौजूद नहीं माना जाता है पूरे शरीर में बुद्धी है और पूरे शरीर की हर कोशिका की अपनी आदाश्थ होती है हम कम से कम ये जानते हैं कि आधनिक चुकित्सा से भी और अपने अनुभाव से भी कि हमारे शरीर की हर कोशिका को याद है कि हमारे पूरवजों के साथ 1000 साल या 10 लाग साल पहले क्या हुआ था हर कोशिका में विशाल यादें और बुद्धी है तो एक मानसिक शरीर होता है यह हाड़वेर और सौफ़वेर की तरह है पर ये दो चीजें खुद कुछ नहीं कर सकती जब तक अच्छी पावर ना मिले। तो शरीर की तीसरी परत को प्राण मैं कोश या उर्जा शरीर कहा जाता है। इस उर्जा शरीर के बारे में अनुभव पर आधारित विशाल ग्यान मौजूद है। ये प्राण मैं कोश है। 72,000 नाडियां या मार्ग होते हैं जो एक खास तरीके से मौजूद हैं। इन चीजों के बारे में पून और गहरा ग्यान है। उन सभी चीजों पर महरत पाने के लिए और अपने अनुभव और खुशाली पर असर डालने के लिए। खास तोर पर अगर बात सिर्फ सेहत की करें, तो अगर किसी का प्राण मैं कोश या उर्जा शरीर पूरी तरीके से संतुलित और जीवन्त हो, तो भौतिक और मानसिक शरीर में कोई बीमारी नहीं होगी। भातिक और मानसिक शरीर में रोक की कोई संभावना ही नहीं होगी। उर्जा शरीर को तालमेल में लाना, उर्जा शरीर के दो हिस्सों को संतुलित करना जिन्हें एडा और पिंगला कहते हैं और उन्हें जीवन्त रखना अगर ये किया जाए तो साफ पता चल जाएगा कि जो भी पुरानी बीमारिया हैं चाहे वो बाहरी शरीर में हो या मन में ह वो पूरी तरह से गायब हो जाएंगी हम ऐसे हजारों लोग दिखा सकते हैं जो बीमारियों के साथ आये थे पर हमने उन बीमारियों को इलाज नहीं किया हमने बस उनके उर्जा शरीर को जीवन्त और संतुलित बनाने में उनकी मदद की देखे इसे देखने के कई तरीके ह आईए इसे हैसे देखते हैं इस शरीर को बनाने वाला हमारे अंदर है इस शरीर को बनाने वाला यह स्रिष्टा आपके अंदर है तो मरमत करवाने के लिए आप निर्माता के पास जाना चाहेंगे या लोकल मेकैनिक के पास अगर आप निर्माता तक नहीं पहुँच पा र वरना आप स्वभाविक रूप से इस रिष्टा के पास ही जाएंगे इतना बड़ा शरीर बनाने वाला क्या एक छोटी सी समस्या ठीक नहीं कर सकता है? जरूर कर सकता है अगर आप उस तक पहुंच पाएं तो हमने कितने सारे लोगों की दमा की स्थिती को ठीक कर लेने में बड़ी आसानी से उनकी मदद की है भारत के शहरी आलाकों में सांस की तकलीफ बहुत आम है हमने हजारों लोगों को उससे बाहर निकाला है दवा से इलाज करके नहीं बस कुछ सरल प्रक्रियाएं करके अगर आप खुद में काफी गहरे उदर जाएं तो जिसने ये शरीर बनाया है वो बुध्धी और वो उर्जा जिसने ये शरीर बनाया है यहीं हमारे अंदर मौझूद है हम आपको उस बुध्धी तक पहुँचने के तरीके सिखा सकते हैं जो इनर इंजिनरिंग हम दुनिया को सिखा रहे हैं वो बस यही है एक सरल तरीका जिससे सभी अपने अंदर मौझ कर उस उर्जा तक पहुँच पाएं यह कोई धर्म नहीं है ना फिलोसफी है यह कोई सीख भी नहीं है यह अंदर मौझने की एक तकनीक है खुशाली की तकनीक